मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग ने 2021-22 के लिए अपने कैलेंडर जारी कर दिए हैं। राज्य सेवा परीक्षा के बारे में इसमें बताया गया है। 2019, 2020, 2021 की परीक्षाओं के बारे में डिटेल्स में बताया गया है कि कब ये ली जाएंगी एग्जामिनेशन और कब इनका रिजल्ट आएगा। 2019 की जो एग्जामिनेशन है, मुख्य राज्य सेवा मुख्य परीक्षा और राज्य वन सेवा परीक्षा, दोनों की मुख्य परीक्षाएं हो गई हैं। इनका रिजल्ट इसी महीने दिसंबर में आने वाला है। फरवरी में इनकी साक्षात्कार होंगी और मार्च 2022 तक रिजल्ट आने की संभावना है। 2020 की जो परीक्षाएं थीं राज्य सेवा और राज्य वन सेवा, 25 जुलाई 2021 को प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन हुआ था और इसका जो Mains है वो अप्रैल 2022 में प्रस्तावित है। रिजल्ट इसके दिसंबर इसी महीने में आने वाले हैं और फाइनल जो है इसका जो रिजल्ट है अक्टूबर 2022 में आ जाएगा। जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है 2021 का राज्य सेवा परीक्षा और राज्य वन सेवा परीक्षा। एडवर्टीजमेंट हम लोग जानते हैं कि एक ही साथ आता है, तो दिसंबर इसी महीने में आने वाला है 2021 में। हो सकता है कि इस वीक में या अगले वीक में आ जाए। और अप्रैल 2022 में ये एग्जामिनेशन प्रस्तावित है और इसका रिजल्ट मई में आएगा, अगस्त में इसके Mains होंगे और फाइनल जो रिजल्ट है दिसंबर 2022 में आ जाएंगे 2021 राज्य सेवा परीक्षा का। तो ये काफ़ी एक गुड न्यूज़ है Madhya Pradesh Public Service Commission के द्वारा कि पहले से वो बता देते हैं एग्जामिनेशन डेट, जिससे कि कैंडिडेट्स को काफ़ी सहूलियत मिलती है। So thanks and take care.